हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सबका हमारे YouTube channel RRL EDUCATION में स्वागत है। दोस्तों, आज मैं पुनः एक video लेकर आया हूं जो कि BHU BPEd, M P Ed और बीपीएड एंट्रेंस एग्जाम के लिए मैं बना रहा हूं स्पेशली। तो दोस्तों, वैसे तो ये क्वेश्चन हर एक एग्ज़ाम में यूज़फुल है, बट मैं स्पेशली जो बना रहा हूँ BHU BPEd M P Ed के लिए मैं बना रहा हूँ एंट्रेंस एग्जाम के लिए। तो दोस्तों ध्यान से देखिए, जैसा कि मैं पीछे वाली video आपको दिया था तो कुछ लोगों का कमेंट आया था कि सर और भी थोड़ा सा क्वेश्चन बढ़ाइए, क्योंकि मैं टेन क्वेश्चन का सीरीज दिया था, ये ट्वेंटी का दे रहा हूँ। तो चलिए दोस्तों, तो मैं क्वेश्चन स्टार्ट करता हूँ। I hope आप लोग को ये बहुत पसंद आएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आप लोग के सेलेक्ट करके मैं दे रहा हूँ, तो इसको ध्यान से पढ़िए। चलिए स्टार्ट करता हूँ। ऊतक के अध्ययन को जाना जाता है। Option A histology, option B myology, option C cytology, option D ऊपर लिखे सभी। तो दोस्तों इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो आपका ए होगा, हिस्टोलॉजी। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन, कोशिकाओं के समूह को कहते हैं। ऑप्शन ए हृदय, ऑप्शन बी ऊतक, ऑप्शन सी मांसपेशी, ऑप्शन डी हड्डियां। तो दोस्तों इसका करेक्ट जो ऑप्शन होगा वो होगा बी ऊतक। कोशिकाओं के समूह को क्या कहते हैं? ऊतक कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, जीवन की सबसे छोटी इकाई है। ऑप्शन है कोशिका, ऑप्शन बी ऊतक, ऑप्शन सी हड्डियां, ऑप्शन डी मांसपेशी। तो दोस्तों इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा ए कोशिका। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन, कोशिका चारों तरफ से घिरी होती है। Option cytoplasm, option B plasma membrane, option C mitochondria, option D Golgi apparatus. तो दोस्तों इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो बी होगा। ठीक है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, कोशिका के किस भाग को प्रोटीन की फैक्ट्री कहा जाता है? दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कोशिका के किस भाग को प्रोटीन की फैक्ट्री कहा जाता है? ऑप्शन है दोस्तों गाल्जी अपरेट्स, ला, लाइजोसोम, राइबोसोम और इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। तो दोस्तों इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो सी होगा। ठीक है, राइबोसोम। जो कोशिका के किस भाग को प्रोटीन की फैक्ट्री कहा जाता है तो इसका क्या होगा? राइबोसोम। ऑप्शन सी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, कोशिका के किस भाग को पावर हाउस ऑफ सेल कहा जाता है? ठीक है दोस्तों, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऑप्शन ए केंद्रक, ऑप्शन बी गाल्जी काय, option C centrosome, option D mitochondria. तो दोस्तों इसका भी करेक्ट ऑप्शन इसका डी होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन। दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में अधिक से अधिक शेयर करें। ठीक है दोस्तों। दोस्तों कुछ लोगों को कुछ लोगों का जो हमारे पर मैसेज आया था, व्हाट्सअप मैसेज, कि सर अदर सब्जेक्ट में जैसे जीके जीएस पर भी बनाकर वीडियो दीजिए। तो दोस्तों यदि आप लोग लोग चाहते हैं कि जीके जीएस का भी मैं बना कर दूं तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर करें। कमेंट करेंगे तभी मैं बना पाऊँगा। और वीडियो को ज़रूर लाइक करें ताकि मैं मोटिवेट हूँ और मेहनत करूँ और आप लोगों के लिए और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन प्रोवाइड करा पाऊँ। ठीक है दोस्तों, तो भूलिए नहीं दोस्तों, पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए, उसके बाद मैं क्वेश्चन कराता हूँ। तो चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है, देखते हैं। मानव में क्रोमोसोम की संख्या होती है, तो इसका क्या होगा दोस्तों? इसका होगा ऑप्शन ए 22 जोड़े, ऑप्शन बी 23 जोड़े, ऑप्शन सी 24 जोड़े, ऑप्शन डी 46 जोड़े। तो दोस्तों इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो बी होगा, 23 जोड़े। यदि जोड़े पूछता है तो 23 जोड़े और पूछेगा कितने होते हैं तो 46 बोलेंगे। ठीक है, नेक्स्ट, शारीरिक दक्षता को प्रभावित करने वाला कारक है। ऑप्शन शारीरिक क्रिया व दक्षता, ऑप्शन बी शारीरिक व मानसिक स्वास्थ्य, ऑप्शन सी आत्मविश्वास व सकारात्मक सोच, ऑप्शन डी वंशानुक्रम व वातावरण। तो दोस्तों इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा डी। ठीक है, वंशानुक्रम व वातावरण, यही हमारे दक्षता को, शारीरिक दक्षता को प्रभावित करता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, रंग वर्णधरता, ठीक है ना, रंग वर्णधरता में व्यक्ति किस रंगों में भेद नहीं कर पाता है? ठीक है दोस्तों, तो ऑप्शन ए होगा लाल व हरा, ऑप्शन बी लाल व काला, ऑप्शन सी काला व हरा, ऑप्शन डी काला व नीला। तो दोस्तों इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो ए होगा, लाल और सॉरी लाल व हरा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, हीमोफीलिया में डैश, ऑप्शन ए हीमोलिसिस होता है, ऑप्शन बी रक्त का थक्का नहीं जमता, ऑप्शन सी लाल रुधिराणु परस्पर चिपक जाते हैं, ऑप्शन डी श्वेत रुधिराणु कोश क्षति हो जाते हैं। तो दोस्तों इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो बी होगा, रक्त का थक्का नहीं जमता है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन, अनुवांशिकी का पिता कहा जाता है? ऑप्शन ए डब्ल्यू वाटसन को, ऑप्शन बी जॉन मेंडल को, व ऑप्शन सी वान वेयर को, ऑप्शन डी हैंसले को। तो दोस्तों इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो बी होगा, जॉन मेंडल को अनुवांशिकी का पिता कहा जाता है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन, बेसबॉल मैदान का आकार होता है। देखिए दोस्तों ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बेसबॉल मैदान का आकार होता है ऑप्शन ए आयताकार, ऑप्शन बी वर्गाकार, ऑप्शन सी अर्धवृत्ताकार, ऑप्शन डी डायमंडाकार। ठीक है, डायमंडाकार। ठीक है दोस्तों, तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा डी, डायमंडाकार। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, टॉलर मसल्स किसे कहते हैं? ऑप्शन ए, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। ए लेटिसिमस डोर्सी को, बी डेल्टॉइड को, सी बाइसेप को, डी सार्टोरियस मसल्स को। तो दोस्तों इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो हो जाएगा आपका डी, सार्टोरियस मसल्स। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन, फुटबॉल का प्रथम विश्व कप कहाँ आयोजित किया गया? ध्यान दीजिएगा दोस्तों, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सारे मैं सेलेक्टेड जो इंपॉर्टेंट है वही दे रहा हूँ दोस्तों। ठीक है, फुटबॉल का प्रथम विश्व कप कहाँ आयोजित किया गया? ऑप्शन ए रोम इटली में, option B New York USA, option C Paris France, option D Montevideo Uruguay. तो दोस्तों इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो डी डी होगा, मोंटेवीडियो उरुग्वे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, बैटलडोर किस खेल का प्राचीन नाम है? रस्साकसी, option B kabaddi, option C badminton, option D kho kho. तो दोस्तों इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो सी होगा, बैडमिंटन। बैडमिंटन का जो प्राचीन नाम है वो बैटलडोर है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, तलवारबाजी के प्लेटफॉर्म को क्या कहते हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। Option A ring, option B mat, option C settee, option D fist. तो दोस्तों इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो डी होगा, फिसट। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, अटैक लाइन किस खेल से संबंधित है? Option A kabaddi, option B kho kho, option C football, option D volleyball. तो दोस्तों इसका भी करेक्ट ऑप्शन डी होगा। ठीक है, इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो डी होगा, वॉलीबॉल। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, शारीरिक शिक्षा बनावट सूचक है चरित्र का, स्वास्थ्य का, व्यक्तित्व का, शारीरिक योग्यता का। तो दोस्तों इसका करेक्ट ऑप्शन होगा सी, व्यक्तित्व का। नेक्स्ट, उंगली में चोट लगने पर किस प्रकार के बैंडेज का उपयोग किया जाता है? Option A roller bandage, option B त्रिकोणीय bandage, option C tourniquet bandage, option D crepe bandage. तो दोस्तों इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो ए होगा, रोलर बैंडेज। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस भारतीय ने प्रथम ग्रैंड स्लैम की उपाधि जीती? तो दोस्तों ऑप्शन है A Leander Paes, option B Mahesh Bhupathi, option C A और बी दोनों, ऑप्शन डी उपयुक्त में कोई नहीं। तो दोस्तों इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो बी होगा, महेश भूपति। तो दोस्तों इसी तरह से आज का जो सीरीज हुआ वो खत्म समाप्त हुआ। तो दोस्तों video यदि आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ video को लाइक करें, अधिक से अधिक शेयर करें। दोस्तों यदि आप किसी अदर टॉपिक पे video चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट करके बताएं कि आपको किस टॉपिक पे video चाहिए। जैसा कि आप सभी को पता है कि आप लोग का एग्ज़ाम जो BHU BPEd M.Ped का है वो 31 को है, तो आप लोग पढ़िए और ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन करने की कोशिश करिए। हाँ, मैं आप लोग को बताऊंगा, प्रेफर करूंगा कि जो लूसेंट है, ठीक है ना, तो जीके के लिए वो बहुत बढ़िया है, उसको अच्छे से पढ़ जाइए, ठीक है। सिलेबस एक बार आप देख लीजिए क्या क्या है, उसके अकॉर्डिंग देखकर उसे पढ़िए, ठीक है ना। क्योंकि लूसेंट से दोस्तों मैं बता दूं कि बहुत क्वेश्चन फंसता है, ठीक है। मैं पिछली video में बताया था आपको कि 60-40 का रेशियो रहता है, कभी 60% लूसेंट से पूछ देता है तो कभी 60% गेम से रिलेटेड पूछ देता है। तो दोस्तों ये ध्यान रखिएगा, गेम का भी पढ़िए और लूसेंट भी पढ़िए, ठीक है ना, कि किसी भी साइड से ज़्यादा मात्रा में क्वेश्चन आएगा तो आप आसानी से अटेम्प्ट कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो video को प्लीज़ लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कर दें। यदि आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ video को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा दोस्तों। तो इसी तरह आज का सीरीज खत्म हुआ। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।